नमश्कार हिमाचल अभी अभी का रेडियो बुलेटिन सुन रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ निहा गुपता इस बुलेटिन में हम बात करेंगे प्रदेश भर की एहम घटनाओं के बारे में हिमाचल विधानसभा के मौनसुन सत्र के दोरान स्वास्थे मंत्री के जवाब से असंतुष्ट विपक्ष ने सदन से किया वौक आउट सी एम जैराम बोले अभी स्कूल बंद करने का कोई इरादा नहीं स्वर्ण आयोग पर कही ये बात विधायक विक्रम आदित्य ने सदन में उठाया सामा निवर्ग आयोग के गठन का मामला ह्प्यू में SFI और ABVP कारकरता भीडे जम कर चले लाग घुसे चमबा में ड्यूटी से घर लोट रहे SPO को दो भाईयों ने डंडे से पीट-पीट कर किया लहू लुहान हिमाचल में तीन दिन भारी बारिश का अलर्ट नदी नालों से दूर रहने की दीज सला याद रखें कि कोरोना का खत्रा अभी टला नहीं है हमारा आप सभी से आग रहे है कि एहतियात बरतें और सुरक्षा के तीन उपायों का पालन करें मास्क पहने, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें और अपने आसपास सफाई बनाए रखें देश भर में कोविट टी का करन अभ्यान चलाया जा रहा है अपनी बारी आने पर कोरोना का टी का अवश्य लगवाएं अब समचार विस्तार से हिमाचल विधानसभा के मौनसूल सत्र में मंगलवार को सदन में स्वास्थे मंत्री के जवाब से असंतुष्ट विपक्ष ने सदन में जम कर हंगामा किया इसके बाद विपक्ष के सदस्यों ने नारे बाजी करते हुए सदन से वौक आउट कर दिया वहीं सीएम जैराम ठाकुर ने विपक्ष के वौक आउट की निंदा करते हुए कहा कि मंत्री विस्तार से सदन में जानकारी दे रहे थे और विपक्ष सुनने को तैयार नहीं था सरकार ने कोरोनाकाल में बहतर कारे किया है अस्पतालों में मरीजों को बिस्तर उपलब्द कराए गए उप्युक्त मात्रा में ऑक्सीजन उपलब्द करवाई है सत्ता पर रहते हुए कॉंग्रेस ने 50 साल में सिर्फ 50 वेंटीलेटर दिये थे आज 800 वेंटीलेटर हैं और 500 वेंटीलेटर पीम केर फंट से मिले हैं सीएम जैराम ठाकुर ने कहा कि हमने बहुत लंबे अंतराल के बाद स्कूल खोले हैं स्कूलों को चरणवद्ध तरीके से खोला गया है इसलिए तुरंथ ही स्कूलों को दोबारा बंद करना जल्द बाजी होगी वहीं उन्होंने कहा कि अगर हालात बिगरते हैं तो इस पर विचार किया जाएगा प्रदेश में कोरोना के बढ़ते मामलों को लेकर कयास लगाया जा रहा था कि कुछ देर बाद होने वाली कैबिनेट की बैठक में स्कूल बंद करने पर विचार किया जा सकता है लेकिन मीडिया से बाचीत के दौरां सीम ने इस मामले में स्पष्ट किया कि स्कूल बंद नहीं होंगे हलांकी शिक्षा विभाग से स्कूलों में छात्रों के संक्रमित होने का पूरा रिकॉर्ड मांगा गया है मंगलवार को स्वास्थे मंत्री के जवाद से असंतुष्ट होकर विपक्ष ने वाकाउट किया जिस पर सीम जैराम ठाकुर ने एतराज जताया साथ ही उन्होंने कहा कि वे भले ही सरकार के काम की तारीफ न करें लेकिन कोरोना महमारी से निपटने की एक सार्थक चर्चा करें कॉंग्रेश विधायक विक्रम आदित्य सिंग ने मंगलवार को ही माचल विधानसभा सदन में सामान्य वर्ग के लोगों को आरक्षन देने का मामला उठाया उन्होंने कहा कि सामान्य वर्ग आयोग बनाने की मांग हो रही है जिससे वे लोग अपनी आवाज को बुलंद कर सके उन्होंने कहा कि सामान्य वर्ग आयोग का गठन होना चाहिए और इसके माध्यम से इस वर्ग के लोगों की समस्याओ का ही समधान होगा जवाब में सीम जैराम ठाकुर ने कहा कि ऐसे मसलों में राजनीती की तलाश भी होती है लेकिन बात मुद्दों को सुलजाने की होनी चाहिए जैराम ठाकुर ने कहा कि आयोग के गठन का मामला सरकार के ध्यान में है इस मुहीम से जुड़े सदस्यों को सयम रखना चाहिए स्वर्ण वर्ग के सदस्य उनसे भी दो बार मिले हैं उन्होंने माना है कि जायज मामले उठने चाहिए देश में दो ही राज्ये हैं जहां इस आयोग का गठन हुआ है शेस समचार ब्रेक के बाद आपके स्वास्तिका प्रहरी श्रीबालाजी हॉस्पिटल कांगरा हिमाचल हिमाचल प्रदेश विश्वविद्याले परीसर में मंगलवार को SFI और ABVP कार्यकरताओं के बीच जम कर लात्खु से चले इसी बीच मौके पर पहुँची पुलिस और विश्वविद्याले सुरक्षा कर्मियों ने किसी तरह दोनों छात्रसंगों के कारेकरताओं को वहां से तितर बितर किया इस मामले में SFI का आरोप है कि ABVP के कुछ कारेकरताओं ने नशे की हालत में SFI की छात्रा कारेकरता के साथ बत्तमीजी की छात्रा के विरोध करने पर मौके पर मौजूद SFI व एबी विपित कारेकरता आपस में भिड़ गए उधर ABVP का आरोप है कि SFI कारेकरता बीते कई दिनों से उन्हें उपसा रहे थे और मंगलवार को कारेकरताओं के साथ बचसलूकी की गई जिस पर दोनों गुटों के बीच हाथ अपाई हो गई हालांकि मार पीट में किसी को घंबीर चोटे नहीं आई है ड्यूटी से अपने घर लोट रहे SPO को दो भाईयों ने बीच रास्ते में रोक कर डंडे से पीट-पीट कर लहुलुहान कर दिया SPO किसी तरह जान बचा कर खून से लगपत हालाद में वहां से भाग कर घर पहुँचा जहां से परीजन उसे उपचार के लिए प्रात्मिक स्वास्ते के इंदर तेल का ले गए इसके बाद SPO को उपचार के लिए चमबा मेडिकल कॉलेज भेज दिया गया गायल SPO की पहचान सुखलाल निवासी गाउं दिवाला पंचायत भजोत्रा के रूप में हुई है सुखलाल ने बताया कि 8 अगस्त रात 9 बजी जब वह सकोर्टी में ड्यूटी के बाद अपने घर जा रहा था तो दिवाला गाउं के पास यश्पाल और प्रीतम ने उनका रास्ता रोप लिया इससे पहले की वेस कूटी से उतर कर उनसे रास्ता रोपने का कारण पूछ पाते दोनों ने डंडों से उस पर हमला करना शुरू कर दिया DSP शेर सिंग ने बताया कि SPO के साथ दो लोगों ने मारपीट की है पुलिस ने दोनों आरोपियों के खिलाफ केस दर्श कर लिया है पुलिस मामले की गहनता से जांच कर रही है हिमाचल प्रदेश में मौसम विभाग की ओर से तीन दिन भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है मौसम विज्यान केंद्र शिमला ने 12, 13 और 14 अगस्त को प्रदेश के मैदानी वं मध्य परवतिय भागों में भारी बारिश का यलो अलर्ट जारी किया है पूरे प्रदेश में 15 अगस्त तक मौसम खराब रहने के आसार है मध्य परवतिय भागों में 16 अगस्त को भी मौसम खराब रहने की संभावना है मौसम विभाग के अनुसार भारी बारिश में भूस्कलन हो सकता है और नदियों का जलस्थर बढ़ सकता है ऐसे में स्थानिय लोगों व प्रियटकों को नदिनालों से दूर रहने की सलाह दी गई है मौसम विभाग ने उना, बिलासपूर, हमीरपूर, चमबा, कांगडा, मंडी, शिमला, सोलन और सिर्मौर जिले के लिए भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है उधर आज राजधानी शिमला व आजपास के भागों में मौसम फिलाल साफ बना हुआ है इस बुलेटिन में बस इतना ही नमस्कार